Hi guys, welcome back to my YouTube channel Education Your Future. मैं Dheeraj sir आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं gadyansh par aadharit prashnottar. यहां से आपके board exam में टोटल छः नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहें। gadyansh में आपको क्या-क्या पढ़ना है, किस तरीके से gadyansh को तैयार करना है और कौन सा gadyansh आपके board exam 2025 में सटीक फंसने वाला है, वही मैं इसमें बताने वाला हूँ। देखिए, मैं gadyansh नंबर वन करा रहा हूँ, टोटल छः gadyansh कराऊंगा। अब क्यों छः gadyansh कराऊंगा उसको आप समझ लीजिए। देखिए, टोटल यूपी में पचहत्तर जिले हैं, पेपर कई प्रकार के बनते हैं। अब कौन से जिलों में कौन सा gadyansh आपसे पूछ ले ये कंफर्म नहीं है, इसलिए यहाँ पे मैं आपको छह gadyansh बताने वाला हूँ। यदि आप छह gadyansh को तैयार कर लेते हो तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कह रहा हूँ, इससे बाहर आपके board exam में एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा gadyansh से। जो gadyansh मैं तैयार करा रहा हूं, यदि आप उस gadyansh को तैयार कर लेते हो तो हंड्रेड परसेंट श्योर है कि यहाँ से एक ना एक gadyansh आपके board exam में फंस जाएगा। ठीक है, तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि छः नंबर का यहाँ पे gadyansh आपके board exam में आएगा। ये छः नंबर एक gadyansh देकर इसके अंतर्गत तीन क्वेश्चंस पूछेगा जो दो दो नंबर का होगा। ठीक है, तीन क्वेश्चन पूछेगा, दो दो नंबर का होगा। अब gadyansh देकर उसके अंतर्गत जो प्रश्न आते हैं उनका जवाब आपको किस तरीके से देना है, उनका उत्तर आपको किस तरीके से देना है, वही आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। और कौन-कौन से आपको gadyansh तैयार करने हैं वो भी मैं इसी वीडियो में आपको बता देता हूं। ठीक है, फिलहाल अभी आप देखिए हैश टैग वन अर्थात gadyansh नंबर वन। इसके पहले मैंने दस नंबर की आपकी तैयारी करा दी है, हिंदी गद्य और पद्य को मिलाकर इसमें से बहुविकल्पी प्रश्न कौन-कौन से आएंगे मैंने आपको बता दिया है। यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइए, उसका लिंक दिया गया है, या चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए board exam 2025 में, वहां पे आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। सभी सब्जेक्टों की तैयारी इस चैनल पर कराई जा रही है। यदि आप नए व्यूअर हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए। घर बैठे कम समय में board exam 2025 की आप बेहतर तैयारी कर कर नब्बे परसेंट के ऊपर रिजल्ट आप ला सकते हैं, ये मेरी गारंटी है। यदि आप इस चैनल के माध्यम से तैयारी करते हैं तो जो जो पढ़ाया जा रहा है उसका एक नोट्स बुक बना लीजिए, अपने नोटबुक में उसको लिखते चलिए। ठीक है, अब हम आते हैं अपने gadyansh की तरफ। आज का gadyansh मेरा है क्या, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट gadyansh है, यहाँ से क्वेश्चन हर साल पूछा जाता है, तो इस बार भी बंक नहीं जाएगा, इसलिए इसको तैयार जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, आंसर किस तरीके से देना है, gadyansh को किस तरीके से पढ़ना है, पहले आप इसको समझिए। ठीक है, कौन सा gadyansh आएगा ये आपको बाद में जानना है, लेकिन gadyansh को तैयार कैसे करना है इसको आप समझिए। ठीक है, लेकिन इतना याद रखिएगा ये gadyansh बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन हर साल किसी न किसी पेपर में बनता ही बनता है, तो याद रखिए हो सकता है ये आपके पेपर में आ जाए।
गद्यांश है, कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है। यह केवल नीति और सद्वृद्धि का ही नाश नहीं करता, बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। देखिए अंडरलाइन यहाँ तक पहला किया गया, क्योंकि मैंने रेड से लाल यहाँ पे अंडरलाइन किया है। अब मैंने ग्रीन से किया है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी। और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान, बाहु मतलब भुजा समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नत की ओर उठाती जाएगी। तो ये रहा आपका गद्यांश। अब ये गद्यांश देकर इसी के अंतर्गत आपसे तीन क्वेश्चंस पूछेगा, जो दो दो नंबर का होगा। दो क्वेश्चन तो हमेशा अनिवार्य होता है। अभी मैं समझाते चल रहा हूं आपको, वीडियो में आप बने रहिए, उसके बाद आप लिखने का काम करिएगा। देखिए यहाँ अ ब स तीन क्वेश्चन पूछेगा। अब क्वेश्चन पूछने का तरीका कैसा होगा, देखिए पहला क्वेश्चन होगा प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखे। इस तरीके से बोल देगा पाठ और लेखक का नाम लिखिए, ये क्वेश्चन दो नंबर का होगा, ठीक है। या आपसे बोल दे प्रस्तुत अवतरण का या प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए, इस तरीके से पहला क्वेश्चन आ सकता है। तो चाहे संदर्भ बोले चाहे पाठ और लेखक का नाम लिखने के लिए बोले, दोनों का उत्तर एक ही तरीके से दिया जाएगा, उसमें पाठ और लेखक का नाम ही बताना होता है संदर्भ में, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन बोला रहेगा रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, ये भी दो नंबर का आपका board exam में होगा। गद्यांश के अंतर्गत तीन क्वेश्चंस पूछेंगे। अब मैंने स में लिया है तीन क्वेश्चन, वन टू थ्री, तो अब तीन क्वेश्चंस आपके board exam में नहीं आएगा, आएगा तो सिर्फ एक ही। एक तो आपका पाठ और लेखक का नाम लिखने के लिए आएगा, एक रेखांकित अंशों की व्याख्या करने के लिए आएगा, और एक जो होगा इन तीनों में से कोई एक पूछ सकता है, ठीक है। तो चलिए हम थोड़ा आंसर की तरफ बढ़ते हैं कि आंसर किस तरीके से कराया जाएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपने देखा कि इसमें आपको बताना है प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम, या कह लीजिए संदर्भ बताना है। तो संदर्भ कैसे लिखा जाएगा याद रखिए। देखिए इसमें आपको पहले ही क्लियर कर दिया गया है गद्यांश में कि जो चैप्टर है ये मित्रता चैप्टर है, क्योंकि कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है। कुसंग का मतलब गलत संगति, तो संगत मतलब मित्रता के अंतर्गत आ रहा है, इसको आप समझ के चलिएगा, ठीक है। और ये भी मैं बता दूं, गद्यांश कभी रट्टा नहीं मारा जाता, इसको समझने की जरूरत होती है। आप समझ जाएंगे तो आसानी से इसको कर पाएंगे। तो पहला क्वेश्चन था, यहां मैंने आपको दिखाया है कि प्रस्तुत अवतरण के पाठ और लेखक का नाम लिखिए, जो दो नंबर का होगा। ये क्वेश्चन अनिवार्य होता है, कोई भी गद्यांश आपको सामने आएगा आपके सामने पूछेगा तो उसमें ये पहला ही पूछेगा कि संदर्भ लिखिए, जो गद्यांश दिया गया या उसके पाठ और लेखक का नाम लिखिए, ठीक है। तो दोनों का मतलब एक ही है, चाहे संदर्भ कहे चाहे पाठ और लेखक का नाम लिखने के लिए बोला जाए। तो पहले का आपको आंसर कैसे देना है और जो गद्यांश लिखने का तरीका है, संदर्भ लिखने का तरीका है गद्यांश का, वो किस तरीके से लिखा जाएगा। कोई भी गद्यांश आएगा, फंडामेंटल सिर्फ यही रहेगा, आपको लेखक और पाठ का नाम सिर्फ चेंज करना होगा। जिसको तैयार करना चाहिए तैयार कर लीजिए। इस तरीके से लिखना होगा, प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य भाग में संकलित तथा ये पाठ के लेखक का नाम लिखा जाएगा। उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। इतना लिखने का आपको दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। इतना आप लिख देंगे तो दो नंबर आपका क्लियर हो जाएगा सिर्फ संदर्भ लिखकर। तो संदर्भ में लिखना क्या होता है आपको पता चल गया ना, पाठ का नाम और लेखक का नाम, बाकी पूरा इसी तरीके से आपको लिख देना है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य भाग में संकलित तथा आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखित मित्रता नामक पाठ से लिया गया है। ये पूरा आपको जो लाइन दिया गया है पूरा यहाँ से यहाँ तक, इसको आप तैयार कर लीजिए। संदर्भ लिखने का तरीका यही है, सभी संदर्भ चाहे जहां आपको लिखने होंगे गद्यांश का, इसी तरीके से आपको लिखना है, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा अब पाठ कौन सा है, ठीक है। तो जैसा आपको पता है कुसंग यानी मित्रता से रिलेटेड है, तो ये पाठ मित्रता का हो गया और मित्रता पाठ के लेखक हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। बस हो गया, संदर्भ में बस यही लिखना होता है, क्लियर। चलिए ये तो हो गया पहले प्रश्न का उत्तर। I hope आपने अपने नोटबुक में इसको लिख लिया होगा। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा क्वेश्चन जो दूसरा है, दूसरा हम बोला रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, और ये दो ही नंबर का क्वेश्चन ये भी रहेगा, ठीक है। लेकिन अब यहीं पे मेन खेला होता है गद्यांश में, जो आपको सबसे बोरिंग लगती है, आप तैयार नहीं करते हो गद्यांश को। तो गद्यांश में बोला रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, क्वेश्चन नंबर ब होगा। तो रेखांकित अंश पूरा रेखांकित किया गया है। अभी जब मैंने आपको गद्यांश पढ़ के यहाँ पे बताया तो पूरा गद्यांश ही रेखांकित किया गया है, लेकिन दो भागों में। जब कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है और ये क्षय भी करता है, यहाँ से यहाँ तक मैंने रेड से अंडरलाइन किया है, ठीक है। तो ये पहला हो गया अंश, और दूसरा हरा से मैंने स्टार्ट किया है और लास्ट तक उठाती जाएगी, यहाँ तक ये अंश हो, यहाँ रेखांकित यहाँ से यहाँ तक किया गया। लेकिन एक बात मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि board exam में पूरा जो गद्यांश रहेगा वो रेखांकित नहीं किया रहेगा, रेखांकित कम ही करेगा, क्योंकि दो ही नंबर आपको लेने हैं रेखांकित अंश की व्याख्या कर कर, तो उतना ही पूछेगा, दो या चार लाइन में आप जवाब दे सको, ठीक है।
तो चलिए हम यहाँ रेखांकित अंश की व्याख्या कर लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन है ना, देखिए दूसरा क्वेश्चन है रेखांकित अंशों की व्याख्या कीजिए, जो कि दो नंबर का होगा। तो रेखांकित अंश की व्याख्या करने के लिए देखिए पहले दो लाइन में किया गया, पहला यहाँ से यहाँ तक लाल में मैंने किया है, फिर यहाँ से यहाँ तक हरा में किया गया। मैंने बता दिया कि देखिए पूरा यहाँ से रेखांकित अंश की व्याख्या नहीं पूछेगा, पूछेगा तो यहाँ से यहाँ तक पूछ सकता है या यहाँ से स्टार्ट करके और कहीं तक आके रोक देगा, ठीक है। तो रेखांकित अंशों की जो व्याख्या होती है पूरी गद्यांश रेखांकित नहीं रहेगा, क्योंकि अगर जवाब देना होगा तो काफी लंबा हो जाएगा और क्वेश्चन तो दो ही नंबर का रहेगा, तो इतना बड़ा रेखांकित नहीं किया रहेगा। फिलहाल आप इसको समझ लीजिए, हो सकता है कहीं ना कहीं से पूछ ले, ठीक है, लेकिन ये गद्यांश बहुत ही जरूरी था, ठीक है, इसलिए मैंने बता दिया। अब हम देखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या का आंसर कैसे करते हैं। तो पहला मैंने लिया है जो यहाँ मैंने आपको बताया कि रेड से मैंने यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। और एक चीज और बता दूं, अगर ये सब चीजें आपको तैयार नहीं होती हैं तो जवाब देने का तरीका सबसे यही है, कुसंग का मतलब बुरी संगत का, ज्वार मतलब बुखार, ठीक है, ज्वर मतलब होता है बुखार। सबसे भयानक यानी खतरनाक होता है, यह केवल नीति और सद्बुद्धि का ही नाश नहीं करती, यानी ये आपके चाल चलन और व्यवहार में ही इसका नाश नहीं करती, बल्कि आपकी बुद्धि का भी क्षय करता है, मतलब बुद्धि में भी गिरावट लाती है। सीधा आंसर इस तरीके से देना है। आप चाहे तो यहाँ से यहाँ तक आप सीधे इसको उतार सकते हैं, लेकिन थोड़ी अपनी भाषा में दो नंबर आपको मिल जाएगा। जब भी आपको पूछा जाए रेखांकित अंश की व्याख्या करने की बात की जाए तो आगे लिखना किस तरीके से मैं समझाते चल रहा हूँ, ठीक है। जरूरी नहीं जो मैं यहाँ पे पूरा बता रहा हूँ, यहाँ से यहाँ तक छाप रहा हूँ, वो भी आप छापते चलें, सिंपल सी भाषा में आप जवाब दे सकते हैं। जैसे जब रेखांकित अंशों की व्याख्या करने की बात आ जाए तो याद रखिएगा, जिस लेखक का, जिस लेखक ने पाठ को लिखा है, इस गद्यांश को लिखा है, पहले उसको आप सीधे लिख दीजिए शुक्ल जी ने कहा था, क्योंकि इनके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं, तो लिखिए शुक्ल जी कहते हैं कि बुरी संगति घातक बुखार के समान हानिकारक होती है। जिस तरह कोई व्यक्ति यदि भयानक ज्वर से ग्रसित हो तो वह ज्वर उसके शरीर और स्वास्थ्य को नष्ट कर देता है तथा कभी-कभी प्राण भी ले लेता है। उसी प्रकार बुरी संगति हमारी नैतिकता, सदाचार, मन तथा बुद्धि को नष्ट कर देती है। ये हो गया प्रथम रेखांकित अंश की व्याख्या, क्योंकि यहाँ पे दो रेखांकित पाठ किए गए हैं, गद्यांश किया गया है, तो ये प्रथम का व्याख्या हो गया। मैंने आपको बताया क्या कि पाठ जो लेखक है आप लिख सकते हैं शुक्ल जी कहते हैं, या शुक्ल जी का मानना है या कहना है, या सीधा लिख दीजिए लेखक का कहना है। उसके बाद आप सीधा व्याख्या कर सकते हैं। पूरा आंसर आपके गद्यांश में ही छुपा रहता है। आप सीधा लिखना चाहते हैं इस तरीके से भी लिख सकते हैं, बुरी संगत का बुखार सबसे भयानक होता है, ठीक है। इस तरीके से आप लिख के बना बना के थोड़ा लिख देंगे अपनी भाषा में, तब भी आपको दो नंबर मिल जाएगा। जरूरी नहीं कि इतना बड़ा आप व्याख्या करिए, फिलहाल आप इसको समझे रहिए कि किस तरीके से आपको लिखना है। अपने नोटबुक में इसको सेम सेम जैसे मैंने लिखा है उसी तरीके से लिख लीजिए, ठीक है। मैं तैयारी करने का तरीका बता रहा हूँ, यदि आपको तैयार नहीं है, board exam में आप बैठ गए हैं, आप तैयारी नहीं कर पाए तो सीधा आप उसी तरीके से बनाकर लिख सकते हैं। गद्यांश लिखने का यही तरीका ही होता है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या की तरफ। तो यहाँ से मैंने आपको बताया कि ला, यहाँ मैंने ग्रीन से लिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। अब यहाँ से यहाँ तक मैं व्याख्या आपको बता देता हूँ, ठीक है। चलिए, अब द्वितीय रेखांकित अंश की व्याख्या है, कुसंगत किसी युवा मनुष्य की सारी प्रगति को उसी तरह रोक लेती है जिस तरह पैर में बंधा हुआ भारी पत्थर किसी व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देता, वरन प्रायः उसे गिरा देता है। इसी प्रकार कुसंगति में लिप्त मनुष्य का पतन होने लगता है और वह दिन प्रतिदिन पतन के मार्ग पर अग्रसर होता रहता है। इसके विपरीत अच्छी संगति हमारे लिए एक ऐसी सुदृढ़ बाह अर्थात सहारा होती है। बाह मतलब मैंने बताया था भुजा होता है, ठीक है, अर्थात सहारा होती है जो हमें गिरने नहीं देती, अपितु उन्नति के पथ पर निरंतर आगे बढ़ाती है और जीवन को शुद्ध, सात्विक तथा उन्नत बनाती है। तो इस तरीके से इतना लंबा लिखना नहीं होगा आपको, क्योंकि दो नंबर का ही क्वेश्चन है तो बहुत छोटा आपसे पूछेगा भी। लेकिन मैंने यहाँ से यहाँ तक पूरा व्याख्या करा दिया, इसको आप लिख लीजिए। देखिए मैंने यहाँ से यहाँ तक व्याख्या कराया तो पूरे गद्यांश का मैंने व्याख्या करा दिया है। अब आप ये समझिए इनकी जो व्याख्या मैंने बता दिया, लेकिन अब आपको ये ध्यान देना कि जो आपके board exam में पूछेगा एक क्वेश्चन तो रेखांकित पूरा नहीं किया रहेगा, ठीक है। ये तो मैंने पूरे आपके गद्यांश का व्याख्या कर दिया है, लेकिन ना जरूर ध्यान दीजिएगा कहाँ से कहाँ तक रेखांकित किया है, सिर्फ उसी वहीं तक आपको व्याख्या करना होगा। और व्याख्या करने का मैंने तरीका भी बता दिया कि व्याख्या थोड़ा अपनी भाषा में करिए, जैसे ये बोला है उसी का थोड़ा वर्ड, जो वर्ड परिवर्तित कर दीजिए। जैसे कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, तो कुसंग मतलब बुरी संगत यहाँ कर दीजिए, बुरी संगत का ज्वर मतलब बुखार सबसे भयानक होता है, ऐसे लिख दीजिए। क्लियर हो गया। तो बस वर्डों को ही पलट दीजिए तो नंबर आपको अपने आप मिल जाए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में मैंने तीन क्वेश्चंस लिए, लेकिन क्वेश्चन नंबर स जो है इसमें तीन क्वेश्चंस मैंने लिए, लेकिन पूछेगा एक ही। ये ये आपका कंफर्म है कि दो क्वेश्चन का पक्का रहता है, ठीक है। अब तीसरे में से कोई एक क्वेश्चन पूछेगा और जो क्वेश्चंस पूछेगा वो गद्यांश में ही आपका आंसर छुपा रहेगा। जैसा कि मैंने यहाँ पे पहला क्वेश्चन लिया है, युवा पुरुष पुरुष की संगत के बारे में क्या कहा गया है। इस गद्यांश में युवा पुरुष की संगत के बारे में क्या कहा गया है, तो देखिए यहाँ पे बात भी बताई गई है जो, लेकिन पहला मैं आंसर यहाँ पे कराऊंगा। युवा पुरुष की बुरी संगत उसे अवनत के गड्ढे में प्रतिदिन गिराती जाएगी और यदि अच्छी होगी तो वह उसे निरंतर उन्नत की ओर अग्रसर करेगी। तो युवा संगत के बारे में इसमें यही बताया गया है कि आप बुरी संगत में पड़ेंगे तो आप गड्ढों में दिन के दिन गिरते चले जाएंगे, लेकिन अच्छी संगत करेंगे तो आप उन्नति की ओर आगे बढ़ते चले जाएंगे। सीधी सीधी बात, आप चाहें तो अपने से भी उत्तर दे सकते थे, जरूरी नहीं कि आप गद्यांश ही पढ़ें, ठीक है। अब सोचो कि ये आंसर मिल कहाँ रहा है, तो देखिए यहाँ पर सीधी सीधी मिल मिल रही है यहाँ पर।
देखिए यहाँ पे बन आंसर दिया गया है, गड्ढे में गिरती जाएगी। अगर आप अच्छा दोस्ती किसी अच्छे इंसान के साथ दोस्ती करते हैं तो दिन के दिन अवनत की ओर जाएंगे और बुरी संगत करते तो गड्ढे की तरफ गिरते जाएंगे। ये तो पहला हो गया आंसर उत्तर, ठीक है। अब हम देखेंगे दूसरा क्वेश्चन क्या है। देखिए इसमें से कोई एक ही पूछेगा, मैं बार बार बोल रहा हूँ लेकिन करा दे रहा हूँ तीनों को क्योंकि यहाँ पे तीन क्वेश्चंस बन रहा था। अच्छी संगत से होने वाले लाभों का लाभों को उदाहरण देकर समझाइए। अच्छी संगत से आपको लाभ क्या होगा उसके बारे में हम यहाँ पे आपको बता देते हैं, ठीक है। देखिए दूसरे का उत्तर है स का, अच्छी संगत सहारा देने वाली बाह के समान होती है जो व्यक्ति की जीवन रक्षा और उसे उन्नत की ओर ले जाने वाली होती है। अब ये सोच रहे हैं सर आंसर आपने कहाँ से लिया है, तो ये आंसर आपके गद्यांश में ही छुपा है, ठीक है। देखिए जैसे अच्छी होगी तो अगर सहारा देने वाली होगी, सहारा देने वाला बाहु के समान होगी। अगर अच्छी संगति होगी तो सहारा देने वाली भुजा के समान होगी जो निरंतर आपको उन्नत की ओर उठाती जाएगी। यहीं पे आंसर छिपा है आपका, आप यहीं से उठा के आंसर दे सकते हैं, दो नंबर आपको मिल जाएगा, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका, कुसंग का क्या प्रभाव होता है, यानी बुरी संगत का क्या प्रभाव होता है। अब इसी में आपका आंसर भी छुपा है। देखिए कुसंग का ज्वार सबसे भयानक होता है, यहीं पे आंसर है। यह केवल नीति और सद्बुद्धि को ही नाश नहीं करती बल्कि यह बुद्धि का भी क्षय करता है। यही आप लिख देंगे तब भी आपको मिल जाएगा, लेकिन मैंने बताया क्या, वर्ड को परिवर्तित कर देना है। लेकिन मैंने आंसर क्या लिया है उसको देख लीजिए कि कुसंग का प्रभाव कैसा होता है, क्या होता है। तो यहाँ पर मैंने लिया है कुसंग का प्रभाव बहुत भयानक होता है, जो कि पहले गद्यांश में पहला ही लाइन है। यह मनुष्य की नैतिकता और अच्छे आचरण को नष्ट कर देता है। इसके साथ साथ वह उसकी बुद्धि का भी क्षय करता है। यह कुसंग का प्रभाव है। ये सब ये सब पूरा आपके गद्यांश में मिल रहा है। तो ये हो गया कुछ इस तरीके से आंसर, अपने नोटबुक में आप लिख लीजिए। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे समझ में आ गया कि गद्यांश आपके board exam में पूछता है तो आपको जवाब किस तरीके से देना होगा, ठीक है। इस गद्यांश को आप अच्छे तरीके से अपने नोटबुक में लिख लीजिए, ये गद्यांश बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आप अच्छे समझ गए होंगे। अगर ये समझ गए होंगे, गद्यांश का जवाब देना सीख गए हैं इस वीडियो के माध्यम से और इस गद्यांश को अच्छे से लिख लेंगे तो समझ लीजिए छः नंबर आपका यहाँ से पक्का हो गया, ठीक है। तो दस नंबर मैंने इसके पहले तैयारी करा दिया, छः अब दस छः सोलह हो गया, तो सोलह नंबर तीन ही वीडियो मैंने तैयारी करा दिया है आपका। यदि आप कम समय में board exam 2025 में बेहतर रिजल्ट लाना चाहते हैं, पंचानवे परसेंट अर्थात नब्बे परसेंट के ऊपर रिजल्ट लाना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल से जुड़ जाइए। इस चैनल पर सभी सब्जेक्टों की फ्री में तैयारी कराई जा रही है। घर बैठे आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं board exam 2025 की और सभी सब्जेक्टों की। तो बस इस वीडियो में बस इतना ही। जैसा कि मैंने बताया था कि गद्यांश मैं छः कराऊंगा, तो ये अभी पहला था, अगला वीडियो में मैं अगला गद्यांश कराऊंगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाओ। चैनल को सब्सक्राइब किए रहोगे तो नोटिफिकेशन आपके पास जाएगा और घर बैठे आप बेहतर तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।